सप्तशृंगी महिमा। चार देवी मंदिर हैं महालक्ष्मी के भी हैं वाणी में ये चार मंदिर और सप्तशृंगी मंदिर साढ़े तीन शक्तिपीठ हिंदू देवी देवताओं की प्रमुख पीठ हैं। अपुर, रेणुका temple और मोबन महाराष्ट्र। इन कोल्हापुर में मंदिर, तुलजाप में तुलजा भवानी मंदिर। पवित्र एयूएम के चार भागों का प्रतिनिधित्व करने के लिए व्याख्या की गई। अकारा, उकारा, मकारा और ममकारा। सप्तशृंगी देवी को संयुक्त माना जाता है। तीन देवियों की अभिव्यक्ति अर्थात कोल्हापुर की महालक्ष्मी, तुलजापुर की महासरस्वती और माहुर की महाकाली। शक्तिपीठों में से एक यह मंदिर भारतीय उपमहाद्वीप में स्थित है और यह वह स्थान है जहां सती के अंगों में से एक उनकी दाहिनी भुजा को माना जाता है। एलेन, जब क्रोधित और उत्तेजित शिव उसके मृत शरीर को अपने कंधों पर लेकर विश्व भ्रमण कर रहे थे और विष्णु ने उसके शरीर को टुकड़ों में काट दिया था, उनके सुदर्शन चक्र के टुकड़े कर दिए। इस घटना के पीछे की कहानी यह है कि सती भगवान शिव की पहली पत्नी के पिता राजा प्रजापति दक्ष ने एक यज्ञ करने का फैसला किया। दक्ष प्रजापति, जो अपने दामाद को पसंद नहीं करता था क्योंकि वह उसे भिक्षुक समझता था, उसने जानबूझकर उसे यज्ञ में आमंत्रित नहीं किया, जबकि उसने अन्य सभी को आमंत्रित किया था। भगवान का सती को अपने पिता द्वारा अपने पति के प्रति दिखाए गए अपमान से बहुत अपमानित महसूस हुआ, जिससे उन्होंने गहरे प्रेम के कारण विवाह किया था। हालांकि उसने फैसला किया अपने पिता द्वारा बिन बुलाए यज्ञ में शामिल होना। जब वह वहां थी तो उसके पिता ने उसकी उपस्थिति को पूरी तरह से नज़रअंदाज करके और शिव को अपमानित करके अपमान को और बढ़ा दिया। ब्रह्मा और सतल को बहुत अपमानित और आहत महसूस हुआ और फिर हताश होकर उसने यज्ञ अग्नि में कूदकर आत्महत्या कर ली। जब यह खबर दी गई, चक्र शिव और उनके सुदर्शन के साथ शिवा ने पहले अपने सहायक को जांच करने और फिर बदला लेने के लिए साइट पर भेजा। शिव भी यज्ञ स्थल पर पहुंचे और सृष्टि रची कि विष्णु इस समाधि अवस्था में रहेंगे। दो ख और क्रोध के कारण उन्होंने सती के शव को अपने कंधे पर रख लिया और ब्रह्मांड में घूमने लगे। विष्णु ने हस्तक्षेप करने और शिव को उनके सामान्य स्वरूप में वापस लाने का फैसला किया। इसके बाद यह निर्णय लिया गया, सती के मृत शरीर को टुकड़े टुकड़े कर दिया। इस प्रकार जब शिव ने दुनिया भर में यात्रा की तो विष्णु ने उसे इक्यावन टुकड़ों में काट दिया। सती के शरीर के इक्यावन अंग बिखरे पड़े थे। उपमहाद्वीप के विभिन्न स्थान। सती की दाहिनी भुजा सप्तशृंगी पहाड़ी पर गिरी और वह स्थान पवित्र हो गया और शक्तिपीठ बन गया। यहाँ स्थापित किया गया मंदिर की अधिष्ठात्री देवी को सप्तशृंगी सात पहाड़ियों की देवी सप्तशृंगा निवासिनी सप्तशृंगा पर निवास करने वाली देवी के नाम से जाना जाता है। सात पहाड़ियाँ सप्तशृंग माता सप्तशृंग की देवी, उन्हें ब्रह्मा स्वरूपिणी ब्रह्मा का रूप धारण करने वाली के नाम से भी जाना जाता है। देवी राक्षस को मारने के लिए बताया जाता है कि देवी सृष्टिकर्ता भगवान ब्रह्मा के कमंडलू पानी का बर्तन से प्रकट हुई थीं। महिषासुर मर्दनी के रूप में यह भी कहा जाता है कि जब राक्षस राजा महिषासुर इस क्षेत्र में उत्पात मचा रहा था, तब देवताओं और लोगों ने उनसे आग्रह किया।
जैसे ही कोई सीढ़ियां चढ़ना शुरू करता है, वहां एक भैंस का सिर बना होता है। तब अठारह भुजाओं वाली सप्तश्रृंगी देवी ने दुर्गा का रूप धारण किया और महिषासुर का वध किया और तब से वह भी हैं। राक्षस महिषासुर भैंस के रूप में था और पहाड़ी के नीचे मर गया। पत्थर में, जो राक्षस महिषासुर का माना जाता है। महाकाव्य रामायण युद्ध के दौरान जब लक्ष्मण युद्ध क्षेत्र में बेहोश पड़े थे, हनुमान औषधि की तलाश में सप्तशृंगी पहाड़ी पर आए। उसके जीवन को बहाल करने के लिए जड़ी बूटियां। सप्तशृंग पर्वत दंडकारण्य नामक जंगल का एक हिस्सा था जिसका उल्लेख रामायण में मिलता है। उल्लेख है कि भगवान राम साथ में सीता और लक्ष्मण के साथ देवी की प्रार्थना करने और उनका आशीर्वाद लेने के लिए इन पहाड़ियों पर आए थे। चट्टान के एक टुकड़े के आधार पर एक गुफा में खुदी हुई है। सप्तशृंगी मंदिर दो मंजिला है और सबसे ऊपरी मंजिल पर देवी विराजमान हैं। देवी की छवि आई। कहा जाता है कि देवी पर्वत के सामने एक चट्टान पर स्वयंभू स्वयं प्रकट हैं। वह सात संस्कृत में सप्त चोटियों से घिरी हुई है। संस्कृत में सिकुड़ा हुआ इसलिए नाम। देवी के अठारह हाथ अष्टदशभुजा हैं। छवि लगभग आठ फीट दो दशमलव चार शून्य मीटर लंबी है और केसरिया रंग की दिखाई देती है, जैसे कि यह सिंदूर से ढका हुआ है। महिषासुर को मारने के लिए देवी को विभिन्न हथियार उपहार में दिए गए थे। वह इन हथियारों को अपनी भुजाओं में रखती है। शिव का त्रिशूल, सुदर्शन, विष्णु का चक्र, वरुण का शंख, वायु का धनुष और बाण, इंद्र का वज्र और घंटा, डंडा, यम की, दक्ष की अक्षमाला, मोतियों की माला, ब्रह्मा का कमंडलू, पानी का बर्तन, भगवान सूर्य की किरणें, काली की तलवार और ढाल, विश्वकर्मा का परशु, कुल्हाड़ी, कुबेर का मदिरा का प्याला और गदा, कमल, भाला और पाशा, फंदा, सोने की नाक की अंगूठी और सोने का हार जो हर दिन इस्तेमाल होने वाले आभूषण हैं। देवी को ऊंचे मुकुट से सजाया गया है, जैसे कि एक पापट उन्हें विपत्तियों से बचाता है और उनके आशीर्वाद के कारण सभी अच्छी चीजें उनके पास आती हैं। भक्तों का गहरा विश्वास है कि देवी हमेशा रक्षा के लिए मौजूद रहती हैं।